कॉंग्रेस विधान सभा के शीद कालीन सत्र में शिवरास सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाईगी रश्टचार बेरोजगारी और भरती खोटाला अविश्वास प्रस्ताव के मुख्य मुद्दे होंगे प्रदीश कॉंग्रेस अध्यक्ष कमलनात ने विधान सभा में नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविन सिंग को अविश्वास प्रस्ताव की तैयारी की सिम्मेदारी सौपी है इस काम में पूर्व विधायक पारस सकलेचा उनका सहीयोग कर रहे हैं विधायकों से भी विश्वास प्रस्ताव प्रस्तूत किया था लेकिन इस पर सदन में चर्चान नहीं हो पाई थी इसके पहले वश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी कर रही थी कि नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविन सिंग ने त्यारी प्रारम कर ली थी इससे लेकर बैठक का दौर भी शुरू हो गया है इसमें कुछ सेवा निव्रत आएस अधिकारी भी सहयोग कर रहे हैं विधायकों से कहा गया है कि वे ब्रश्टाचार से जुड़े प्रमानिक मुद्दे दे ताकि उन्हें अविश्वास प्रस्ताव में शामिल किया जा सके पूर विधायक पारस सकलेचा भी इस काम में सहयोगी की भूमी का निभा रहे हैं सुत्रों का कहना है कि प्रदेश की अर्थ विवस्था को मुद्दा बनाया जाएगा अभी तक सरकार के उपर 3 लाग करोड रुपे से अधिक करिण हो चुका है पंजीकरत बेरोजगारों की संख्या 30 लाग से अधिक है सारव बांध में जिस तरहां अधिकारियों की ठेकेदारों से मिली भगत की बात सामने आई है उसे मुद्दा बनाया जाएगा नर्सिंग कॉलेज, पुलिस, भरती घोटाला, OVCR रक्षन सहित अन्य विश्यों को लेकर भी पार्टी सरपर तयारी की जा रही है अधिक है आप देख रहे हैं तखल्यूर्ट